तो क्या हाल है आप लोगों के? मुझे आशा है कि आप लोगों की प्रैक्टिस जारी होगी। आज का टॉपिक Shot Put यानी कि गोला फेंक के बारे में है। बहुत से भाई लोगों ने इसके रिगार्डिंग कमेंट्स किया था कि अपने Shot Put में कैसे बढ़िया परफॉर्म करें और किस किस बातों का ध्यान रखें। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। पहली बात तो ये, आप जब भी ग्राउंड जाते हैं सबसे पहले आप 10 मिनट वार्म अप ज़रूर करें किसी भी फिजिकल एक्टिविटी को करने से पहले, ताकि आपका बॉडी खुल जाए और गर्म हो जाए। उसके बाद ही आप प्रैक्टिस करें। बॉडी में पेन होने का यही कारण है कि आप वार्म अप अच्छे से नहीं करते या करते ही नहीं हैं। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखिए। आप अपने पैर अच्छे से जमा लें लाइन के अंदर, लाइन टच नहीं होनी चाहिए और कम से कम दूरी रखें अपने दोनों पैरों के बीच, जिससे गोला फेंकने के लिए परफेक्ट टाइमिंग और प्रेशर मिल सके। आप जब भी गोला उठाते हैं तो आप उसे डायरेक्ट ही ना फेंकें, थोड़ा गोले के साथ खेल लें, मतलब कि उसे हाथों पे फ्री करने के लिए थोड़ा उछाल लें दो या तीन बार, जो वीडियो में दिख रहा है, जिससे गोले का वेट आपके पूरे बॉडी पर आ जाता है और जो आपके ऊपर डर है, प्रेशर है, वो हट जाता है। गोले को आप अपने हाथों के ताकत से ही ना फेंकें, आपको पूरे बॉडी की ताकत का इस्तेमाल करना है, जिसमें आपका लेग, शोल्डर, आर्म्स, ये सभी का प्रेशर ज़रूरी होता है, तभी आप गोले में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। गोले को गर्दन से चिपका कर रखें। गोला आपके गर्दन के जितना करीब रहेगा उतना आपको प्रेशर और पुश मिल सकेगा। और आपका जो हाथ का एंगल है, जो आपको वीडियो में दिख रहा है, उस तरीके से ही रखें। आपको गोले को ज़्यादा ऊपर नहीं फेंकना है और ना ही ज़्यादा नीचे। आपको 45 का डिग्री बनाते हुए गोले को पुश करना है। आपको गोले को जो वीडियो में दिख रहा है उस तरीके से ही फेंकना है और उस जगह से ही फेंकना है। और एक बात बताना तो भूल ही गया, आप जब भी गोले को उठाते हैं और गोले को उछालते हैं उस टाइम पर आपको सांस अंदर की ओर ज़ोर से खींच लेना है और गोले को थ्रो करने वाले हो उस टाइम पे आपको सांस को पूरी आवाज़ के साथ छोड़ना है, जिससे आपके गोले फेंक में अच्छा इम्प्रूव आएगा। और कुछ लोगों का सवाल था कि गोले को कैसे फेंकें, तीन उंगली से या पूरी हथेली से। आ, मेरे हिसाब से तो आप पूरी हथेली का इस्तेमाल करें, जिससे आपको पकड़ अच्छा मिलेगी। और 16 पाउंड का गोला होता है तो ये काफ़ी वज़न होता है, तो तीन उंगली में आपकी उंगलियों पर ज़्यादा प्रेशर होता है, तो आप हथेलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ नई जानकारी मिली हो, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसके रिगार्डिंग और कुछ जानकारी चाहिए हो तो आप पूछ सकते हैं। और हमारे चैनल पे इस प्रकार के कई वीडियोस हैं, आप उन्हें भी देखें और लोगों तक शेयर करें और अपना प्यार बनाए रखें। धन्यवाद।